यार खोचल, कल दूध दही वाली हट्टी पे एक बेवकूफ सा दानिश्वर कह रहा था जी ये जो बल्ब है ना ये एडिसन ने नहीं ईजाद किया।
हम्म हम्म
और मैंने कहा जा कम कर जाके अजीजी को चैलेंज कर रहा है।
हम्म। अच्छा एडिसन ने बल्ब?
हाँ और वो कहता जी हजार हजार रुपये शर्त लगा लो। मैं कहा लगा लो।
ओ बेवकूफ लगा तो नहीं आए हो।
लगा हूँ। क्या हुआ है? यार डरा ना मुझे हमें।
डरा नहीं रहे अभी आपको बताएंगे।
बेवकूफ तुम तुम मारे गए हो।
क्या मतलब?
वो हजार रुपया तुम्हारा जो है ना तुम उससे हाथ धो बैठे हो।
और यार एडिसन ने ईजाद किया, क्या कर रहे हो यार?
गलत बात है। जो बल्ब एडिसन ने इजाद किया था उससे 40 साल पहले इंग्लैंड में सर हेम्फ्रे डेवी ने बल्ब इजाद कर लिया था।
हेलो, हमेशा तुम्हारी तरफ से मुझे दुख ही पहुंचा है
तो, तो बेवकूफ उस वक्त तुम मुझसे पूछ ही लेते फोन करके।
यार। उसने मुझे ऑप्शन नहीं दी, वो क्या होती है वो फोन ऑफ फ्रेंड।
फोन ये मैं अर्ज कर रहा हूं कि एडिसन ने जो बल्ब इजाद किया था इससे 40 साल पहले बल्ब था, एक नहीं बेशुमार लोगों ने वही बल्ब बनाए जो सर हेम्फ्रे ने बनाया।
हम्म
उस बल्ब का प्रॉब्लम यह था कि वो सिर्फ 12 घंटे जलता था
हम्म
क्यों?
और उसका बस उसका फिलामेंट जो है बड़ा कमजोर था, 12 घंटे जलता था और बुझ जाता था।
मोमबत्ती की तरह।
हाँ, वो मतलब फट जाता था, उसका टूट जाता था फिलामेंट।
हम्म
एडिसन को जिस वजह से शोहरत दवाम मिली वो बल्ब की इजाद नहीं थी।
हम्म
इनफैक्ट उसने जो बल्ब जलाया उसमें फिलामेंट जो था वो बड़ा तगड़ा था और वो कई कई दिन जलता रहा।
हम्म वो हीट बर्दाश्त कर रहा था ना एक।
हाँ, यही वजह थी कि एडिसन का नाम चल निकला।
नहीं तो इसमें कोई अब गुंजाइश नहीं निकलती एडिसन का कोई रिजल्ट तगड़ा हो।
नहीं, तुम अब तुम हजार रुपए को तो भूल जाओ। ये होता है यार, ये अब ये अगर ये ट्रेजेडी होती है उस यकीन करो जिस बंदे ने टेलीफोन इजाद किया था वो बेचारा भी तुम्हारी तरह जिसने तुमने मुंह बनाया हुआ है ना, उसने भी बड़ी ख्वारी बर्दाश्त की थी।
हम्म नुकसान हो गया।
क्यों जी?
ग्राहम बेल को क्रेडिट मिलता है टेलीफोन का,
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ,
लेकिन ग्राहम बेल ही नहीं था, एक और आदमी भी था जिन्होंने एट अ टाइम टेलीफोन इजाद किए।
अमान से
हाँ जी, वो पेटेंट करवाने दोनों गए, एक का पेटेंट हो गया बिफोर टाइम, दूसरा रह गया।
और
वो कैसे रह गया?
पेटेंट मतलब वहां पहुंच नहीं सका, पेटेंट ऑफिस नहीं पहुंच सका, और वो उनका आपस में मुकदमा बाजी रही और बिल आखिर अदालत ने फैसला ग्राहम बेल के हक में दिया।
हम्म ग्राहम बेल के बिल्कुल।
हाय हाय हाय।
हाँ, तो वो बेचारा इतना बड़ा क्रेडिट जो है उसका नुकसान बर्दाश्त कर गया। तुम एक हजार को रो रहे हो <laughs> लेकिन एक हजार
मगर यार ये बड़ी तुम दिलचस्प चीज सुना रहे हो।
नहीं अजीजी साहब का एक हजार बड़ा।
हाँ जी बिल्कुल दिलचस्प।
हम्म
ग्राहम बेल ने भी नहीं,
नहीं, वो अकेला नहीं था, मतलब टेलीफोन्स इजाद हो चुके, इसने भी किया उसने भी किया।
हाँ।
वो शायद उसी ने किया हो बेचारे ने, इसने पास से को पेचकस पलास ही पकड़ाया हो।
नहीं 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 नहीं, दोनों अलहदा अलहदा थे, दोनों ने डिफरेंट लैब्स में काम किया, उसका पेटेंट हो गया, इसका पेटेंट नहीं हुआ।
हम्म
इस तरह मतलब होता है।
तारीख भरी पड़ी है, इसी को तो हम सितम ज़रीफियां कहते हैं। उसने अनाउंस नहीं किया था।
हम्म।
तारीख की सितम ज़रीफियां देखें कि शेक्सपियर को दुनिया का सबसे बड़ा स्टोरी टेलर कहा जाता है, सबसे बड़ा ड्रामा निगार कहा जाता है। शेक्सपियर की एक भी स्टोरी ओरिजिनल नहीं थी।
चलो, वो डिक्शनरी मरम्मत करता करता अब तारीख को भी हाथ डाल बैठा है। को अकल को हाथ मारो, क्यों इब्ने बतूता से छितर खाने हैं तुमने? अल्लाह जानता उसने ख्वाब में आ जाना और तेरी वो लिटरेशन करनी है, तुम याद करोगे।
अच्छा, मेरी गुजारिश सुन लो। उसकी जो सबसे मशहूर स्टोरी जिसने उसे अमर कर दिया था वो हैमलेट थी, जबकि हैमलेट शेक्सपियर से बहुत पहले स्कैंडिनेविया में घर घर सुनाई जाने वाली कहानी थी।
हम्म।
ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हीर वारिस शाह है। हीर बहुत सोने लिखी, लेकिन किस्मत में लिखी थी कि वारिस शाह की लिखी हुई हीर जो है उसको एक्सेप्टेंस मिली।
हम्म। हीर, बिल्कुल।
और ये इसमें पब्लिक का, आवाम का या आपके असलूब का कोई अमल दखल नहीं होता। ये अल्लाह की देन होती है, उसने अता कर दी।
वो जिस पे हो जाए। बिल्कुल।
हालांकि वो उसका एक बड़ा शोराफाक फिक्रा जो है वो डोली चढ़ दियां मारियां हीर चीकां, this was never written by Waris Shah. Heer चूंकि पढ़ना बजाते खुद एक मशगला है, बड़े बड़े मेलों ठेलों पर हीर पढ़ने के मुकाबले होते थे, अभी भी होते हैं।
सही।
ये जंडियाला शेर खां हर साल होता है।
हाँ हाँ, हर साल होता है।
हाँ, बस ठीक ठाक। तो उसमें बोलियों की शक्ल में ये कहा होगा किसी ने बड़ा खूबसूरत है, डोली चढ़ दिया मारियां हीर चीकां, तो उसको अडेप्ट कर लिया गया।
हाँ जी जनाब, को तारीख के सिर में को और डांग मारे अब।
<laughs> तारीखी के सर में एक और डांग ये है, एक बड़ी लेजेंड मशहूर है कि रोम जल रहा था और नेरो वायलन बजा रहा था।
हम्म।
कोई और चीज बजा रहा था?
<laughs> या तो वैसे बांसुरी बजाना कहते हैं।
हम्म।
जब पकड़ी गई ना, चोरी पकड़ी गई तारीख की, तो फिर यहां फौरन उसको बांसुरी कर दिया गया, फ्लूट कर दिया गया।
हम्म।
हालांकि उस लेजेंड में बिल्कुल फ्लूट का तज़किरा नहीं है, वो फिदल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ था और वो वायलन है।
अच्छा। हम्म।
वायलन नेरो के मरने के 1600 साल बाद इजाद हुई थी।
चलो,
ओ।
कोई छोटा मोटा फर्क नहीं, सोलह सौ साल बाद।
सोलह साल।
1600 साल। और इसी तरह नेपोलियन के बारे में बहुत सारी मिसकंसेप्शंस हैं हिस्ट्री की, डिस्टॉर्शंस हैं ये।
हाँ। हम्म।
अब उसे लिटिल कारपोरल का नाम दिया जाता था।
हाँ।
लोग कहते थे चूंकि इसका कद बहुत छोटा था इसलिए इसे लिटिल कारपोरल, और वही नाम चलता गया जब वो शहंशाह फ्रांस भी बन गया।
हम्म। सही।
हालांकि उसका जो कद था वो साढ़े पाँच पाँच फुट सात इंच जो है ना, उस वक्त के फ्रेंच मैन की जो एवरेज हाइट है उससे ज्यादा था।
हम्म।
तो वो लिटिल किस तरफ से हो गया? ये लिटिल कारपोरल उस वक्त था जब ये नया नया भर्ती हुआ था बेचारा।
अच्छा।
छोटा सा था, बड़ा यंग था।
ओ।
तो इसे उस नाते से इसको लिटिल कहते थे।
तो यंग के उस लिटिल के
उम्र में छोटा था, कद में छोटा नहीं था।
वो कद में छोटा, तो वो ही चलता गया आखिर तक, इसका टाइटल बन गया और इसको ले पेतीत कारपोरल कहा जाता था आखिरी वक्त तक।
सही। अब तक सही।
तो मेरे अमाल का सदियों पहले की बातें भी इसे याद हैं, कोई जिन भूत तो नहीं है। आके मिक्स होके शो करके निकल जाता हो फिर।
मिक्स हो गया।
अभी मेरे पास और बहुत कुछ है, होपफुली नेक्स्ट वीक सुनाऊंगा, ठीक है? आज काफी है ये।
बेहतरीन हो गया जनाब, अब हफ्ता बुखार नहीं उतरेगा मेरा।
ख़वातीन हज़रात, we'll take a break, stay with us.